खरगुन जिली की कसरावद नगर में नलजल योजना की एजब कहानी है चार वर्षों से चल रहा कार्य अभी भी अधूरा है वहीं इसने गटिया निर्माण को लेकर भी व्रिष्टाचार की बोल खोल दी है नलजल योजना पर कसरावद शेद्र की विधायक सचिन यादों ने रिष्टाचार की आरोप लगाया है तो वहीं उन्होंने कहा कि मद्रदेश में 50 प्रतीशत कमिशन की सरकार बैठी है कसरावद नगर में 18 करोड की नलजल योजना की तहत ठेकेदार को 14 करोड का भुगतान भी किया ज़ा चुका है पिछले चार वर्षों से इसका काम चल रहा है तो भी फिर भी काम अधूरा पड़ा है महीं इस अधूरे काम की बढ़सात ने पोल खुल दी है ग्राम नावडा तोड़ी में नर्मदा किनारे बना वाटर पंप हाउस का रेंप भी धारा शाही हो गया है जिससे की नगरवासी परिशान हो रहे हैं इसके बाद में प्रशासन का इस और कोई ध्यान नहीं है ठेकेदार द्वारा मन माफिक कारी के अचारा है कारी चार वर्ष के बाद भी नल जल योजना अधूरी पड़ी है तूटे धाशे को देखने प्रशासन का कोई भी आला आदिकारी नहीं आया क्या ऐसे ही ब्रशाचार की भेट चड़ती नजर आएगी कसरावत नगर की नल जल योजना देखिए इस 18 साल की सरकार में भारी भष्टाचार पूरे मद्वदेश में हमको देखने को मिल रहा हर जगा सिर्फ कमिशन वाजी की बात हो रही है पचास प्रतिशत कमिशन की ये सरकार है और उसका जीता जाकता प्रणाम अभी आपके सामने है जो परी योजना 2019 में शुरू होनी चाहिए थी आज हम 2024 के पास पहुच गए मात दो महीने बचे हैं 2024 में इतना लंबा समय बीच जाने के बाद भी और 18 करोड की योजना में से लगभग 14 करोड की पैसा जो है जो कार एजन्सी के पास पहुच चुका है लेकिन उसके बावजूद भी ना तो इस्तानिय प्रशाशन को किसी प्रकार की कोई उसके बारे में जानकारी है लगातार जो है हमारा हमारी नगर परिशट जो है वहाँ पर उपर अधिकारियों को इसकी सुचना दे चुके हैं लेकिन कहीं कोहीं नराकंड इसके उपर होतावा नहीं दिखाई दे रहा है और पूरी हमारी योजना है यह पूरी योजना जो है ब्रश्टाचार के भेट चड़ गई है तीन दिन की लगातर बारिश से जन्ग जीवन परभाईत हुआ है जिसमें अपने कसरावत की पानी वेवस्ता भी चर्मरा गई है और इसी के चलते पानी नर्मदा में जो भान पर आई थी उसने एक ब्रश्टाचार की पोल खोली है आप एरे पीछे देख रहे हैं यह जो एक ही बार इसमें बे गया है इसमें क्या हुआ है क्या नहीं हुआ यह भरश्टार कार पानी पानी ने खोल दी इनकी है इस तरीकी का काम किया जा रहा है और परसासन मोने खरगोन से अबरार पठान की यह रिपोर्ट